हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं T900 ultra smart watch और T800 ultra smart watch. तो आज की इस वीडियो में इन दोनों स्मार्ट वॉच को कंपेयर करके बताने वाला हूं कि कौन सी बेस्ट स्मार्ट वॉच है और आपको कौन सी स्मार्ट वॉच परचेस करना चाहिए, और इनके फीचर के बारे में भी बात करने वाले हैं कि दोनों स्मार्ट वॉच में से बेस्ट फीचर कौन सी स्मार्ट वॉच में देखने को मिलते हैं, और साथ ही इनकी प्राइस के बारे में भी बात करने वाले हैं कि इनकी प्राइस कितनी होने वाली है। तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखें, वरना आपके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हमारा जो स्मार्ट वॉच का बॉक्स है वो कुछ इस साइज के देखने को मिल जाते हैं, जो कि लगभग दोनों की जो साइज है वो सेम ही यहाँ पर देखने को मिल जाती है। स्मार्ट वॉच की साइज की बात करें तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच में आपको साइज में डिफरेंट देखने को मिलने वाला है डायल वगैरह में, क्योंकि जो T900 ultra smart watch है उसमें 2.0.9 का डायल देखने को मिलता है और T800 ultra में 1.99 का डायल देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हमने T800 ultra smart watch के बॉक्स को ओपन कर लिया है। स्ट्रेप की बात करें तो काफी सॉफ्ट एंड मुलायम स्ट्रेप आपको स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद इसको साइड में रख देते हैं। अब बात करते हैं वायरलेस चार्जर की, तो यहाँ पर चार्जर भी आपको काफी अमेजिंग देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर वायरलेस चार्ज मिल जाता है, काफी अच्छा चार्ज है, इसको भी साइड में रख देते हैं। उसके बाद बात करते हैं डायल की, तो यहाँ पर डायल भी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है इसमें। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसकी जो साइज है वो काफी छोटी लग रही है। तो यहाँ पर 1.99 इन्फिनिट डिस्प्ले के साथ देखने को मिल जाती है। एक साइड में स्क्रू का डिजाइन देखने को मिल जाता है, सेंसर लाइट मिल जाती है, मैग्नेटिक चार्जर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद डायल की डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर सिल्वर कलर में आपको देखने को मिल जाता है। बटन की बात करें तो यहाँ पर डायल में तीन बटन आपको देखने को मिल जाते हैं, एक गोल वाला और एक पावर बटन और एक स्पॉट बटन। तो यहाँ पर तीन बटन देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद एक स्पीकर देखने को मिल जाता है जिसमें आप सॉन्ग वगैरह चला सकते हैं। तो देखिए हमारी स्मार्ट वॉच ओपन हो चुकी है, ऑन हो चुकी है। यहाँ पर यहाँ पर फर्स्ट लुक है जो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। वॉलपेपर की बात करें तो काफी अच्छे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं स्मार्ट वॉच में। उसके बाद यहाँ पर इसके फीचर की बात करते हैं तो यहाँ पर काफी सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि मैंने पहले भी बताए हुए हैं, बट यहाँ पर मैं आपको एक बार और अच्छे से समझा देता हूँ। यहाँ पर इसमें स्मार्ट वॉच में पासवर्ड वाला ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है। इसके फीचर की जो स्टाइल है एप्लीकेशन की उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर पाँच से छह स्टाइल आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर काफी अच्छा लुक, प्रीमियम लुक देखने को मिलता है। स्टाइल चेंज करते आपका जो डायल का लुक है वो चेंज हो जाता है पूरा। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ब्लूटूथ कनेक्टिंग वाला, एरोप्लेन मोड मिल जाता है, डीएनडी मोड, टॉर्च वाला ऑप्शन मिल जाता है। लगभग सभी ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि काफी अच्छे हैं।
उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं व्हाट्सअप की नोटिफिकेशन मिल जाती है, फेसबुक की नोटिफिकेशन मिल जाती है, डायलर मिल जाता है, आप यहाँ से डायल करके कॉल भी लगा सकते हैं किसी को भी अगर आपको नंबर याद है तो। उसके बाद यहाँ पर आपको कैलकुलेटर मिल जाता है, यहाँ से आप जोड़ भाग भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको और भी फीचर देखने को मिल जाते हैं, हार्ट बीट वाले देखने को मिल जाते हैं, आप यहाँ पर म्यूजिक वगैरह को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए म्यूजिक भी आप कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद हार्ट बीट वाला मिल जाता है, ईसीजी वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप इनको एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि ये एकदम रॉन्ग बताता है, तो यहाँ पर आप इसको सिर्फ यूज कर सकते हैं ऐसे ही फॉर्मेलिटी के लिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए बैक साइड में भी कुछ ऐसी लाइट आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं गेम की, तो यहाँ पर गेम मिल जाता है फाइटर जेट वाला, जो कि काफी अच्छा गेम है इस स्मार्ट वॉच में, आप आराम से इसको प्ले कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच लगी। इसकी प्राइस की बात करें तो यहाँ पर ये आपको तीन सौ पचास रुपये में देखने को मिल जाएगी। कि अब बात करते हैं t900 ultra smart watch की, तो यहाँ पर चलिए इसको तो चलिए इस स्मार्ट वॉच को साइड में रख देते हैं। तो चलिए जल्दी से इसको साइड में रख देते हैं। अब बात करते हैं t900 ultra smart watch की, तो यहाँ पर इसका बॉक्स भी काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर काफ़ी अच्छा डिज़ाइन में मिल जाता है ब्लैक शेड के साथ। उसके बाद यहाँ पर इसकी साइज की बात करें तो 2.0.9 इन्फिनिट डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर ओपन करने के बाद एक कागज़ मिल जाता है जिससे आप गाइड कर सकते हैं स्मार्ट वॉच को कैसे यूज़ करना है। तो चलिए इसको भी साइड में रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रैप की बात करते हैं तो स्ट्रैप भी काफ़ी सॉफ्ट एंड मुलायम देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच में भी। तो चलिए इसको भी यहाँ पर साइड में रख देते हैं। अब बात करते हैं वायरलेस चार्जिंग की, तो यहाँ पर वायरलेस चार्ज भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देखिए आप इस जैसे स्मार्ट वॉच को इस पर रखेंगे तो आपकी स्मार्ट वॉच चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। चलिए इसको भी साइड में रख देते हैं। अब बात करते हैं डायल की, तो यहाँ पर डायल की जो क्वालिटी वो काफ़ी प्रीमियम लगी है मेरे को t800 ultra के मुकाबले। यहाँ पर इसकी प्राइस के बारे में भी बात करने वाले हैं एंड में। इसमें भी फोर स्क्रू का डिजाइन मिल जाता है, मैग्नेटिक चार्जर सेंसर मिल जाता है बैक साइड में। उसके बाद यहाँ पर इसकी भी क्वालिटी की बात करें डायल की, तो यहाँ पर सिल्वर डिजाइन में यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाता है। इसमें भी तीन बटन लगभग आपको देखने को मिल जाते हैं, पावर बटन और गोल वाला बटन, उसके बाद स्पॉट बटन देखने को मिल जाता है, एक रिंगर देखने को मिल जाता है। और डायल की जो बात करें वो काफ़ी अच्छा डायल लगा है मेरे को t800 ultra से ये वाला, कि इसमें जो है क्लैरिटी वो भी काफ़ी अमेजिंग दिखाई है। इसमें वॉलपेपर भी कुछ यूनिक आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा डायल लगा है मेरे को, और जो साइज़ है वो काफ़ी अच्छी साइज़ है इसकी। इसकी जो डिस्प्ले के कलर है वो भी काफ़ी अमेजिंग देखने को मिल रहा है, एकदम क्लियरली डिस्प्ले दिख रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर एकदम स्मूथ चल रही है स्मार्ट वॉच भी। उसके बाद यहाँ पर व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह की नोटिफिकेशन आपको लगभग देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर हार्ट बीट वाले ऑप्शन मिल जाते हैं, म्यूजिक कंट्रोलर ऑप्शन मिल जाता है, डायल वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से स्मार्ट वॉच से भी कॉल लगा सकते हैं। ईसीजी, हार्ट बीट वगैरह मिल जाती है इसमें भी। उसके बाद यहाँ पर अगर गेम की बात करें तो यहाँ पर भी आपको एक गेम देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें कुछ यूनिक गेम दिया गया है। यहाँ पर आपको कैलेंडर भी देखने को मिल जाता है। देखिए यहाँ पर गेम की बात करें तो यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी अच्छा एंड बहुत ही ज़्यादा ओल्ड वाला गेम इसमें दिया गया है, जो कि स्नैक वाला गेम है। नोकिया के मोबाइल में आपने भी इसको खूब प्ले किया होगा, आप इसको आसानी से खेल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा लगा है मेरे को t800 ultra के मुकाबले। इसके फीचर की बात करें तो t800 ultra से ज़्यादा फीचर इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अब इसकी सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में अबाउट फ़ोन मिल जाता है, सीरी मिल जाती है, सेट लैंग्वेज मिल जाता है, टाइम डेट वगैरह सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बैकलाइट का ऑप्शन मिल जाता है और बहुत सारे काफ़ी सारे फीचर इसमें देखने को मिल जाता है, बेड लैम्प मिल जाता है और भी काफ़ी अमेजिंग फीचर इसमें देखने को मिल जाते हैं। सबसे अच्छा ऑप्शन यहाँ पर आपको डायनेमिक आइसलैंड वाला मिल जाता है। सबसे अच्छा ऑप्शन यहाँ पर आपको डायनामिक आइसलैंड वाला मिल जाता है। यहाँ पर आप ब्राइटनेस को भी कंट्रोल कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर इस तरीके से। उसके बाद डायनामिक आइसलैंड वाला जैसे ऑन करेंगे तो आपके नोटिफिकेशन वाला पैनल आ जाएगा ऊपर। जैसे आपके मैसेज वगैरह आएंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा, देखिए यहाँ पर, जो कि काफ़ी अच्छा लगा है मेरे को ये। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी लगी है। इसकी प्राइस की बात करें तो यहाँ पर ये आपको मिल जाएगी तीन सौ अस्सी रुपये में। मात्र मैंने इसको तीन सौ अस्सी रुपये में परचेस किया है, आप भी इसको परचेस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात करें तो काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर है। आप साइड से भी स्क्रॉल करके आप कोई से भी फीचर को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं t800 ultra के मुकाबले। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे लुक के साथ मिल जाते हैं, एकदम स्मूथ चल रही है स्मार्ट वॉच। आपको मेरे हिसाब से t800 ultra purchase नहीं करनी चाहिए, आपको t900 ultra ही परचेज करनी चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं और काफ़ी लग्जरी और अच्छी स्मार्ट वॉच लगती है। तो चलिए इनमें स्ट्रैप लगाकर भी चेक करते हैं कि कौन सी स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर सबसे पहले t900 ultra में स्ट्रैप को लगा लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर t800 ultra में भी जल्दी से स्ट्रैप को लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर दोनों का ही लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट यहाँ पर डायल की साइज में डिफरेंट आ रहा है, जिस वजह से काफ़ी अच्छी लग रही है t900 ultra. ये तो यार अगर t800 ultra purchase कर रहे हैं तो किसी बच्चे के ही काम आएगी, क्योंकि उसी के हाथ पर बढ़िया लगेगी। अगर आप परचेस कर रहे हो तो आपको t900 ultra ही परचेस करनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छी लगी है मेरे को ये स्मार्ट वॉच। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो और देख सको।